अगर आपको प्रेपर के उपर इस तरह से भारी चीज को रखना है या बैलिस करना है तो मैं जैसे प्रेपर को फॉल्ड कर रहा हूं तो आप इसी तरह से प्रेपर को कॉल्ड करते जाना तो ही भारी चीज चुक शक्ती है वन्ना गिर जाएगी वीडियो लंबी ना हो इसलिए मैंने वीडियो को तुड़ा फास कर लिया है कर देखते हैं तो चलिए मैंने इस तरह से प्रेपर को फॉल्ड कर लिया है तो अब इसे ग्लास पर रखते हैं और देखते हैं इस पर फार्टीज कर देखते हैं तो आप वीडियो में साथ सब्सक्राइब सकते हो कि इसी खागज पर हमने पहले ही इसी पत्तर को रखा था लेकिन अपकी बार हमने प्यापर को फोल्ड कर लिया है और पत्तर रखा तो देखिए पत्तर गीर ही नहीं रहा तो चलिए हम प्यापर के मज़र से आपको दूसरी टिक दिखाते हैं तो जब हम लाइटर से इसको जलाते हैं तो यह जल्दी जल जाता है लेकिन इसके अंदर कोई भारी चीज या कोई वस्तु रखेंगे तो फिर जलाएंगे तो यह कागज या प्यापर नहीं जलता चलिए आप वीडियो में देख सकते हैं तो हमने प्यापर के अंदर यह भारी चीज यानि पट्र को रख लिया हैं तो अब लाइटर से ट्राय करते हैं यह जलता है या नहीं जलता है तब वीडियो में शाब सब देख सकते हो कि लाइटर के मदशी पैपर को जला रहे हैं लेकिन उसके अंदर भारी चीज यानि पत्त है इसलिए वो जली जल नहीं रहा है और वो ब्लैक ब्लैक हो रहा है तो हमारी पैपर के मदशी दो ट्रिक कैसे लगी अगर पसिन आया हो तो लाइक और सेस्ट्राइब कर देना तो चले मिलते अगले न्यू वीडियो में